Tata Avinya concept electric SUV से उठा पर्दा, भारत के साथ वैश्विक बाजारों में होगी लॉन्च। टाटा मोटर्स इस ईवी फ्लीट कंपनी को करेगी 5000 एक्सप्रेस एव कारों की डिलीवरी। आने वाली है टाटा मोटर्स की तीसरी इलेक्ट्रिक कार एल्ट्रोज एव। टेस्टिंग करते हुए आई नजर, देखें तस्वीरें। रूस यूक्रेन युद्ध का वाहन कंपनियों पर पड़ रहा असर, होंडा के बाद टोयोटा ने रोका उत्पादन तथा एल्ट्रोज डीसीए में मिलेगा नया टचस्क्रीन इंफोटेनमेंट। कंपनी ने जारी किया नया टीजर। टोयोटा बी जेड चार एक्स इलेक्ट्रिक एसयूवी हुई लॉन्च। फुल चार्ज पर चलती है 560 किलोमीटर। जाने क्या है खूबियां। टाटा अविन्या कंपनी की नई ईवी प्लेटफॉर्म बॉर्न इलेक्ट्रिक पर तैयार की जाएगी, जो दो और तीन पंक्ति सीटिंग विकल्पों में आएगी। टाटा मोटर्स की यह इलेक्ट्रिक कार प्लेटफॉर्म वैश्विक मानकों पर तैयार की गई है। इस प्लेटफॉर्म पर कंपनी वैश्विक बाजारों में भी अपने इलेक्ट्रिक वाहन लॉन्च करने की तैयारी कर रही है। टाटा बनेगी वैश्विक कार निर्माता। इस प्लेटफॉर्म पर आधारित मॉडल्स के 2025 से शोरूम में आने की उम्मीद है। टाटा अविन्या भविष्य के लिए तैयार इलेक्ट्रिक कार है, जो टाटा के लिए वैश्विक कार निर्माता बनने का मार्ग प्रशस्त करेगी। टाटा का कहना है कि वे न केवल भारत बल्कि दुनिया भर में सर्वश्रेष्ठ कार निर्माता बनने का प्रयास कर रही हैं। क्रॉसओवर एसयूवी जैसा है डिजाइन। अविन्या इलेक्ट्रिक कॉन्सेप्ट का उद्देश्य टाटा मोटर्स के नए इलेक्ट्रिक वाहन डिजाइन के लचीलेपन और बहुमुखी प्रतिभा को प्रदर्शित करना है। इसके बारे में कहा जा रहा है कि यह डिजाइन प्लेटफॉर्म ऑडी अर्बनस्फीयर के समान है। कंपनी ने इसके बाहर के डिजाइन के साथ-साथ अंदर के डिजाइन पर भी काफी ध्यान दिया है। एसयूवी और एमपीवी दोनों के मिलेजुले बॉडी स्टाइल के साथ वाहन का बाहरी डिजाइन एक क्रॉसओवर एसयूवी के जैसा है। नई टाटा बॉर्न इलेक्ट्रिक वाहनों को एक नए स्केटबोर्ड आर्किटेक्चर पर आधारित किया जाएगा, जो विशेष रूप से बैटरी से चलने वाले वाहनों को समर्पित है। आमतौर पर स्केटबोर्ड प्लेटफॉर्म में एक लंबा व्हीलबेस होता है, जो एक बड़े बैटरी पैक को समायोजित कर सकता है। इस स्केटबोर्ड पर बनने वाले पहले उत्पादों में से एक सफारी या हैरियर के इलेक्ट्रिक समकक्ष होने की संभावना है। इसके अलावा नए स्केटबोर्ड प्लेटफॉर्म को टाटा मोटर्स अपनी सहायक British company JLR Jaguar Land Rover के साथ साझा कर सकती है। नए ब्रांड लोगो की दिखाई झलक। टाटा मोटर्स अपनी इलेक्ट्रिक कार रेंज के साथ अब नए ब्रांड लोगो का उपयोग कर सकती है। अविन्या इलेक्ट्रिक कॉन्सेप्ट के साथ कंपनी ने नए लोगो का भी खुलासा किया है। आने वाली इलेक्ट्रिक कारें Tata passenger electric mobility TPML brand के ईवी डिवीजन से निकलेगी, जिसे हाल ही में स्थापित किया गया था। नया टाटा लोगो टी के आकार में एलईडी लाइट स्ट्रिप है, जो कार के सामने और पिछले हिस्से में फैला हुआ है। बता दें कि टाटा मोटर्स सफारी एसयूवी का एक फुल इलेक्ट्रिक मॉडल लाने की तैयारी में है, जिसे कोड में एतुरना कहा जा रहा है। कंपनी इस एसयूवी का उत्पादन 2025 में शुरू कर सकती है।